नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबर को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
24 घंटों में सामने आए दो लाख सत्तावन हजार नए कोरोना के मामले, चार हजार एक सौ चौरानवे संक्रमितों की जान गई। जी हां, भारत इस वक्त मुश्किल दौर से गुजर रहा है। कोरोना वायरस बेकाबू है। हर दिन ढाई लाख से ज़्यादा नए मामले सामने आ रहे हैं और रोजाना मरने वाले लोगों का आंकड़ा भी चार हज़ार के पार बना हुआ है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताज़ा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटों में दो लाख सत्तावन हज़ार दो सौ निन्यानवे नए कोरोना के केस आए और चार हज़ार एक सौ चौरानवे संक्रमितों की जान चली गई है। तो वहीं तीन लाख सत्तावन हज़ार छः सौ तीस लोग कोरोना से ठीक भी हुए हैं। आपको बता दें कि कोरोना के कुल एक्टिव मरीजों की संख्या भारत में उनतीस लाख तेईस हज़ार चार सौ बनी हुई है। तो वहीं कुल मरने वाले लोगों की संख्या दो लाख पंचानवे हज़ार पाँच सौ पच्चीस हो गई है। एयर इंडिया के 45 लाख पैसेंजर्स का पर्सनल डेटा हुआ लीक, पासपोर्ट और क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स तक में सेंध। जी हां, आपको बता दें कि इंडियन एयरलाइंस एयर इंडिया के पैसेंजर्स का डेटा लीक होने की जानकारी सामने आई है। जानकारी के अनुसार इस साल फरवरी में एयर इंडिया के डेटा सेंटर पर हुए साइबर अटैक की घटना में डाटा चोरी को अंजाम दिया गया। सरकारी एयरलाइंस की वेबसाइट पर मिली जानकारी में बताया गया कि साइबर सिक्योरिटी अटैक में पैसेंजर्स की व्यक्तिगत जानकारियां चुराई गई हैं। ऐसे पैसेंजर्स की संख्या 45 लाख के आसपास बताई जा रही है। कंपनी ने बताया कि इस दौरान पैसेंजर्स के क्रेडिट कार्ड की डिटेल भी चुरा ली गई है। कोरोना के बीच कई राज्यों में गहराया ब्लैक फंगस का खतरा, वैक्सीनेशन की धीमी रफ्तार बढ़ा सकती है मुश्किलें। जी हां, कोरोना की दूसरी लहर के बीच ब्लैक फंगस ने भी भारत में तबाही मचाना शुरू कर दिया है। कई राज्यों से इसके मामले भी सामने आ रहे हैं। कई लोग इस बीमारी से ग्रसित हो रहे हैं और कई अपनी जान भी गंवा रहे हैं। यह बीमारी इतनी खतरनाक है कि कई राज्यों ने इसे भी एक महामारी घोषित कर दिया है। यह बीमारी धीरे-धीरे महामारी का रूप ले रही है। महाराष्ट्र, यूपी, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश आदि राज्यों से ब्लैक फंगस के अधिक मामले सामने आ रहे हैं। ब्लैक फंगस को राजस्थान, गुजरात, पंजाब, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और चंडीगढ़ ने महामारी घोषित किया हुआ है। आईएमए का दावा, कोरोना की दूसरी लहर ने 420 डॉक्टरों की जान ली। जी हां, देश में कोरोना की दूसरी लहर में डॉक्टरों की बड़ी संख्या में जान जाने का दावा इंडियन मेडिकल एसोसिएशन यानी आईएमए ने किया है। आईएमए ने कहा कि कोरोना वायरस की दूसरी लहर में कोरोना से 420 डॉक्टरों की जान गई है। इसमें दिल्ली के 100 डॉक्टर भी शामिल हैं।
छत्तीसगढ़ के 22 लाख किसानों को मिली बड़ी सौगात, सीएम भूपेश बघेल ने खरीफ की तैयारियों के लिए दिए 1500 करोड़ रुपए। जी हां, छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के शहादत दिवस के अवसर पर राज्य के 22 लाख किसानों को आगामी खरीफ फसल की तैयारियों के लिए इनपुट सब्सिडी के रूप में 1500 करोड़ रुपए की राशि उनके खातों में ऑनलाइन अंतरित की है। आपको बता दें कि किसानों को उक्त राशि राजीव गांधी किसान न्याय योजना 2021 की पहली किस्त के रूप में जारी की गई है। बंगाल की खाड़ी में बन रहे लो प्रेशर से बढ़ी चिंता, चक्रवाती तूफान यास को लेकर ओडिशा के 14 जिलों में अलर्ट। जी हां, चक्रवाती तूफान ताउते के बाद अब देश में चक्रवाती तूफान यास का खतरा मंडराने लगा है। इसे लेकर राज्यों ने सतर्कता बरतनी शुरू कर दी है। चक्रवाती तूफान यास पूर्वी तटीय क्षेत्रों में 26-27 मई के आसपास दस्तक दे सकता है। इससे निपटने के लिए राष्ट्रीय आपदा मोचन बल यानी एनडीआरएफ ने पश्चिम बंगाल और ओडिशा में अपने दलों की तैनाती शुरू कर दी है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने 26 मई को यास चक्रवात के ओडिशा पश्चिम बंगाल के तट से गुजरने की आशंका जताई है। इसी बीच ओडिशा सरकार ने 30 में से 14 जिलों को सतर्क कर दिया है। दिल्ली में रविवार से 18 से 44 वर्ष के लोगों को नहीं लगेगा कोविड वैक्सीन। जी हां, आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी के विधायक आतिशी ने कहा कि दिल्ली में 18 से 44 वर्ष के लिए कोवैक्सीन के बाद कोविशील्ड की डोज भी लगभग खत्म हो चुकी है। दिल्ली में 18 से 44 वर्ष की उम्र के लिए सोमवार से हमें सभी केंद्र बंद करने पड़ेंगे। उन्होंने कहा कि दिल्ली में 18 से 44 वर्ष के लोगों की वैक्सीनेशन निन्यानवे स्कूलों की तीन सौ अड़सठ साइट्स पर शुरू की गई थी, जबकि आज सिर्फ 46 स्कूलों के 133 केंद्रों पर ही वैक्सीन लगाई गई है। एक रिपोर्ट में हुआ खुलासा, बीजेपी ने बिहार चुनाव में स्टार प्रचारकों के लिए विमान पर 24 करोड़ से ज्यादा रुपए खर्च किए। जी हां, भाजपा ने वर्ष 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में अपने केंद्रीय मुख्यालय के खातों से लगभग 26.7 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जिसमें पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा, राजनाथ सिंह और योगी आदित्यनाथ जैसे स्टार प्रचारकों की यात्रा के लिए चार्टर्ड विमानों पर 24.07 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। भाजपा की ओर से निर्वाचन आयोग को सौंपे गए खर्च संबंधी एक बयान के मुताबिक पार्टी की बिहार इकाई ने चुनाव के दौरान कुल 28 करोड़ रुपए खर्च किए हैं, जबकि उम्मीदवारों को वित्तीय सहायता के रूप में उसने 16.5 करोड़ रुपए खर्च किए। इसके मुताबिक पार्टी की ओर से सभी उम्मीदवारों को 15-15 लाख रुपए दिए गए।
संयुक्त किसान मोर्चा की PM Modi से अपील, कहा किसानों के साथ फिर से शुरू करें वार्ता। जी हां, संयुक्त किसान मोर्चा ने आज प्रधानमंत्री narendra modi को पत्र लिखकर किसानों से बातचीत फिर से शुरू करने की मांग की है। यह आंदोलन तीनों कृषि कानूनों के खिलाफ बीते साल नवंबर महीने से दिल्ली की सीमाओं पर चल रहा है। वैक्सीन संकट पर सीरम इंस्टीट्यूट का बयान, बोले केंद्र सरकार ने बिना टीकों की उपलब्धता जाने बड़े पैमाने पर टीकाकरण की दी मंजूरी। जी हां, कोरोना से लगातार चल रही जंग जीतने के लिए भारत में टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। देश में 18 प्लस से अधिक उम्र के लोगों को टीका दिया जा रहा है, मगर इतने बड़े पैमाने पर टीकाकरण अभियान चलाने में देश के कई बड़े हिस्सों में वैक्सीन की किल्लत भी हो रही है। कहीं 18 प्लस वालों को वैक्सीन नहीं मिल रही तो कहीं पर 45 प्लस वालों को इंतजार करना पड़ रहा है। देश में जारी वैक्सीन की किल्लतों के बीच Pune based Serum Institute of India के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सुरेश जाधव ने कहा कि केंद्र सरकार ने वैक्सीन के स्टॉक के बारे में जाने बगैर और विश्व स्वास्थ्य संगठन की गाइडलाइंस पर विचार किए बिना कई आयु वर्गों के लिए टीकाकरण की इजाज़त दे दी।